तो हम लोग अब फिजिक्स की एक नई दुनिया में कदम रख रहे हैं सबसे पहला पार्ट तुम्हारा इलेक्ट्रो माइग्नेटिजम था साथ चैप्टर पढ़े फिर आठ्वाई उलेक्ट्रो माइग्नेटिक वेव्स था जो भी नहीं पढ़े हैं हम बाद में पढ़ लेंगे कोई दिक्कर नियुए उसका ठीक है फिर हमने ओप्टिक्स देखा रे ओप्टिक्स वेव अप्टि इलेक्ट्रोनिक्स, इलेक्ट्रोनिक्स से तुम लोग तुम्हारी जिंदगी चल रही है, आसान वासे हम बोलो तो अगर मैं तुमसे तुम्हारा मोबाइल ले लेता हूँ, तुम्हारे प्रान भी निकल सकते हैं, इस वेरी मच पॉसिबल, विट मैनी ओफ यू, ऐसा हो सकता ह ठीक है, तो हम लोग यहाँ पर सेमिकंडक्टर के बारे हम पढ़ेंगे, और सेमिकंडक्टर से ही अपना पुरा दुनिया चल रहा है, मतलब तुम्हारे यह जितना भी इलेक्ट्रोनिक डिवाइस है, हर एक चीज, टेलीफोन से लेके यह रिकॉर्डिंग के लिए जो हम व तो अब इसके शुरुआत के बारे हम बात करते हैं, कहां से शुरू हुआ, तो भई देखो, इलेक्ट्रॉन की खोज हुई, और यह तुम्हारे लिए सबसे बड़ा लेंडमार्क है, इंदे हिस्ट्री ओप फिजिक्स, इलेक्ट्रॉन की जो खोज थी, डिस्कावरी ओफ यह सबसे बड़ा लेंडमार्क था क्यों कि इसके बाद टेक्नोलोजी में एकदम ऐसा एडवांस्मेंट आया कि दुनिया ही बदल गई समझ रहो खुद तुम सोच सकते हो 1900 के आसपास की जो दुनिया थी जब अंग्रेज भारत आये थे और आज की जो दुनिया है भभभभभभभभभ वेजंजन इलेक्ट्रिकल इंजन था अब क्या है सब इलेक्ट्रिकल हो गया है तो वह जो सफर है कि ज़र्नी है कितने इंट्रेस्ट्री होगे गर उसकी हुच्ट्रि में गिजाका कर देखो के तो हमने को यह सब चीजे तो इतनी डीटेल में नहीं पड़नी है बट फिर भी सोच सकते हो यह ना जैसे देखो स्लाइट वेट कर और इसको अपने को मूँ कराना है इसकी डारेक्शन चेंज करानी तो कितनी एनेर्जी लगेगी जब मास बहुत कम है तो एनर्जी भी बहुत एकल माइ साहएगै करेंगे और अपना काम आराम से हो जाएगा कि नहीं जैसा भी हम चाहते हैं इधर मच जा इधर जा कुछ नहीं थोड़ी सी energy waste किये हो गया काम समझ माई बाद तो ऐसा है कि तुम लोग वो chapter कौन सा था जिसमें cyclotron पढ़े थे याद है क्या करते हैं cyclotron से बहुत ही हाई velocity पर accelerate कर वा देते हैं bombardment कराने के लिए इलेक्ट्रॉन के लिए यह भी आसान काम है है ना तो इसका मतलब क्या है कि यह बहुत ही ज्यादा फाइदे मन्द है और इलेक्ट्रॉन की speed लगभग speed of light के एकदम comparable fraction तक अपन accelerate कर सकते हैं लेक्ट्रॉन को तो यह सब चीजे इसका बहुत ही important फाइदा है अब controlled flow की जरुवत क्या पड़ी तो देखो तुम्हारे पास जितने भी device है ना सब में electrons है इलेक्ट्रॉन ही flow कर रहे है और उनका जो flow है उसको हम लोग change कर सकते जैसे यह जो चल रहा है अभी यह जिस स्पीड पर चल रहा है अगर मैं इसको दो बार रसी खिषता हूं तो इसकी speed बढ़ जाएगी है ना तो इससे क्या हो रहा है कि पहले जो इलेक्ट्रॉन्स थे वो कम जा रहे थे पर हमने जैसे इसको दो बार खिचा तो इलेक्ट्रॉन्स बढ़ गए और अब कम हो गए क्या है बात समझ मैं तो इलेक्ट्रॉन्स के flow को ही हम change कर रहे है बट यह इलेक्ट्रॉनिक लेवल पर बात नहीं आ रही है यह तो इलेक्ट्रिकल की बात हो गई तो ऐसा कोई भी डिवाइस जिसका जो वर्किंग है जो एक्षिन है वो अगर controlled flow पे based होगा इलेक्ट्रॉन के तो उसको हम लोग बोलते हैं electronic device और तुम्हारी जिंदगी electronic device के आसपास ही चलती है चाहिए इस कमरे में देखोगे तो तुमको बहुत सारे electronic device दिखेंगे खुद ही देख लो शुरुआत करोगे phone से है ना तुम्हारे पास भी है ठीक है फिर घड़ी वाच फिर यह recording के लिए जो अपना माइक है यह वहाँ पे emergency light रखा हुआ है प्रोजेक्टर है चार्जर है उदर printer में देखो जियो फाइबर AC जितनी भी चीज है जहां भी तुमको दिख रहा है सब जगह electronics का यूज हो रहा है जितनी भी तुम छोटे छोटे एलेक्टरॉन को ठीक है तो जब हम लोग physics में elektrons के controlled flow की बात करते हैं यह electronic devices की बारे में study करते हैं तो उसको हम लोग बोलते है electronics क्या बोलते हैं electronics ठीक है और यह जो electronics है ना यही basic building block है electronic circuit का तो तुमनों electronic circuit क्या होता है यह आगे देखोगे बट एक basic language में कर सोचोगे तो तुमनों उच्छी पिल देखे यह computer का motherboard खोल के है ना तो वो सारे electronic circuits है और उसका जो सबसे basic है वो क्या है transistor is not the basic वो तो आएगा आगे आएगा ठीक है तो यह जो हमारा electronics है यही basic है इसका हर एक electronic device हम लोग देखते हैं तो सबसे basic electronic device जो है न वो है diode जिसमें दो terminal होते हैं फिर आता है अपना transistor जिसमें तीन terminal होते हैं तीन terminal का मतलब तीन इलेक्ट्रोड डायोड में दो इलेक्ट्रोड डायोड नाम से क्लियर है ना डाई ओड ओड इलेक्ट्रोड से आया है डाई मतलब दो है ना ठीक है इसके लावा integrated circuits तो जो तुम लोग देखते हो आई सी आई सी उड़ गई सुने हो गए सब चीजे तो यह सब यहीं से आया हुआ है तो अब यह semiconductor devices का सबसे important फाइदा क्या था जिस वाज़े से इसका हम लोग इतना ज्यादा यूस करने भई तो देखो electronic device में ना हम लोग को बहुत ही हलका excitation चाहिए मतलब current flow कराना है कुछ नहीं करना हलका सा heat दे दो हलकी से light डाल दो यह बहुत छोड़ा सा voltage एक वोल्ट से भी कम हो गया काम चालू तुम चार्जर कितने वोल्ट पर काम करता है पांच वोल्ट 9 वोल्ट at max mobile charger की बात कर रहे है तो यह बहुत ज्यादा excitation नहीं compare टो अगर यह बल्ट जलाना है तो तुमको 220 वोल्ट देना है तो इसके अलामा स्टोरी जो शुरू हुई थी ना electronics की उसकी स्टोरी सुरू हुई थी vacuum tube से ठीक है अब vacuum tube क्या होता था यह एक दो terminal device होता था ठीक है अब इसमें एक cathode होता था एक एनोड होता था इसको vacuum chamber में हम लोग रखते थे फिर उसके बाद cathode को heat करते थे वहां से electronical canode की तरह flow करते थे तो यह हम लोग स्टार्ट किये थे फिर बाद में इतना advancement हो चुका है कि अब कोई vacuum create करने की जर्वत ही नहीं है solid material के अंदर ही अपना सारा काम हो जा रहा है तो vacuum tube में भी कई तरह थी जो हो सकती थी जैसे vacuum tube में सबसे पहला जो होता था वह डायोड होता था vacuum diode दो टर्मियाल वाला vacuum triode भी होता है जिसमें तीन को heat करना पड़ता है ठीक है और potential difference को change करके electron के motion को अपन control कर सकते हैं सीज़ी सी बात है potential change करोगे तो क्या होगा electric field change होगी तो जो electron पे लगने वाला force है वो भी change होगा तो उनका motion change होगा पूरी चीज एक दूसरे से connected है ठीक है इसके अलावा vacuum इसमें जरूरी होता है दोनों electrodes के बीच में vacuum create करना जरूरी होता है इसका reason क्या है भई अपन तो बैटरी लगा रहे है ना बैटरी से voltage change कर रहे है तो उसका motion change कर रहे है लेकिन अगर वहाँ पे vacuum नहीं है तो क्या होगा एयर के molecules है ना उनको compare करोगे electron से तो उनका भी size तो है ना और एयर के molecules से टक्कर होगी क्या होगा kinetic energy का loss होगा तो अपने तो नुक्सान हुआ ना इस वज़से हम लोगों को vacuum create करना जरूरी होता है अच्छे vacuum tube में एक problem मेरे को लगती है क्या है क्यों vacuum tube में cathode से एनोड बस current जाएगा cathode से एनोड ही current जाएगा मतलब electrons जाएंगे bi-directional flow possible नहीं है यहाँ पर क्योंकि cathode को heat करोगे electron emit करेगा वह एनोड की तरब जाएगा एनोड को heat करके ultra possible तो नहीं है तो इसलिए इसका एक disadvantage भी बोल सकते हो इसलिए इसको vacuum valve नाम दिया जाता है वाल जानते हो क्या होता है unidirectional होता है न वाल तो वाल खोलते हो पानी आगया उसी वाल से पानी ऊपर थोड़ी न भरते हो दूसरा वाल लगा होता है न उसके लिए वाल भी बोलते है कई बार इसको इसके अलावा vacuum diode का एक और नुक्सान था क्या इसका size बहुत बड़ा हो यह कुछ alternative हो जा जाए ठीक है और सबसे बड़ा नुक्सान यह था ना कि इसकी जिन्दगी ज्यादा नहीं होती थी बहुत ज्यादे समय के लिए vacuum tube को यूज नहीं कर सकते vacuum diode को कारण vacuum है न भाई हलका सा leakage हुआ air गुज गई खतम कहानी तो इसकी reliability भी बहुत कम थी तो वहा solid state semiconductors है semiconductor क्या होते है metal होता है non metal होता है मतलब metal होता है conductor non metal या insulator बोलो अभी इन दोनों के बीच में हो सकता है ना उसको semiconductor बोलते है basic तोर पर तुम्हारा यह जो carbon है यह फिर silicon है germanium है 14th group इसमें जितने भी हैं सारे semiconductor materials है ठीक है तो यह जो solid state semiconductors से ना इनको अपन इसमें मतलब जो current का flow है इसको अपन कंट्रोल कर सकते हैं ऐसा 1930 में लोगों ने पहली बार सोचा तो यहां पर उन्होंने फिर सुरू किया कारेक्रम और फिर बनाया diode फिर बनाया ट्रायोड में तब ट्रायोड नहीं ट्रांजिस्टर फिर उसके बाद integrated circuits बनी और तुम्हारा mobile phone सब चल रहा है टीवी हुई समझाई बार तो अब यह semiconductor का फाइदा क्या हो रहा था सबसे पहला फाइदा तो यह है कि excitation कराने के लिए कोई energy नहीं चीए बहुत हलकी energy हलकी सी heat हलका सा light तुम लोगों ने बगलर एराम के बारे में सुना है स्टोर्स में लगा रहता है कि चोर आया torch लेके खोज रहा है गलती से torch की light पढ़ गई उस alarm पर क्या होगा बजना सुरू alarm है ना तो यह भी एक electronic device ही है तो वो जो torch की रोशनी है उसके पास कितनी energy होगी उसके intensity तो ऐसी कम होती है उससे भी यह alarm बज रहा है समझ रहो क्या हो जर्वत नहीं होती बहुत कम excitation पर भी हम लोग यहां पर charges को flow करा सकते हैं तो यह सबसे पहला और सबसे basic फाइदा हुआ दूसरा यह कि vacuum लगाने की जर्वत ही नहीं solid material है वैक्यूम के क्या करोगे solid के अंदर flow हो रहा है तो कोई tension नहीं तो लंबी life guarantee हो गई इसकी ठीक है न इसके अलावा क्या यहां cathode anode को heat करने की जर्वत है ना वो तो उसमें थी ना भाई क्योंकि cathode heat करेंगे फिर vacuum में flow होगा electron यहां क्या जर्वत है यहां तो लगाए electric field फटा फट कारेक्रम चालू है ना तो यहां पर ना तो cathode heating की जर्वत पड़ी मतलब ना तो इंतजार कर करने की जर्वत पड़ी instantaneous action हुआ यहां समझ माई बात ठीक है इसके अलावा एक चीज़ और देख सकते हो कि भई तुमारा mobile कितना बड़ा है तुमारे हाथ में आ जाता है मतलब काफी छोटा है convenient size है और power कितनी खाता है बहुत कम है ना और बन चालू करते हो बहुत आसान है है कि नहीं तो इसका मतलब क्या है कि यह जो अपना semiconductor material था इसका life भी ज्यादा था size shape सब convenient था size कम था weight भी कम था इसके अलावा क्या कम power भी consume कर रहा था इसके अलावा instant action था अब mobile सोचो तुमारा mobile हो तुम चालू कर रहे है एक घंटे बाद वो चालू हो रहे है तो ऐसा mobile पट्ट सेसा खुल गया हां तो इसलिए यह चीज semiconductor से ही possible होई अब सोचो तुमने ऐसा mobile खरी था कि वो सिर्फ एक महीने चलता है लोगे कभी उसको नहीं लोगे ना तुमको long life चाहिए इसके लाव रिलाइबल भी चाहिए माल लो तुम कहीं जा रहे हो तुम्हां सथ कुछ दुरघटना हो गई अब तुम फोन लगा रहे है लगी नहीं था खराब हो गया है ना तो फिर फोन लगा ही रहे हो और फिर हो गया स्वाहा है ना तो इसका मतलब क्या है कि रिलाइबल भी होना चाहिए तो सेमी कंडुक्टर में सॉलिड जब यूस कर रहे थे हम लोग सॉ हम लोगों को दोनों का ड्वांटेज डिसद्वांटेज भी क्लियर है तो अब ऐसा करते हैं कि पहले थोड़ी हिस्ट्री की एक बात और कर लें कि देखो सेमी कंडुक्टर डिवाइस की खोज हुई नहीं थी उससे पहले भी एक नेचुरल क्रिस्टल मिलता था हम लोगों पहाड वहाड पर जाते हैं रेडियो से टेली कम्मुनिकेशन करवाते हैं तो पुराने जबाने की बात है तो वहाँ भी यह चालू हो चुका था तो रेडियो खोजने के लिए जैसे दुस्मन वाले अपना भेज रहे तो वहाँ पर फिर गैलना लगाए उसमें मैटल कॉं सबसे बड़ा फाइदा यह हुआ था कि यह बहुत छोटा था तुम लोग सुने होगे तुम्हारा कंप्यूटर मोबाइल की बात करते हैं कंप्यूटर उतना सबको आइडिया नहीं रहता मोबाइल में तुम लोग वह चिप इतने नैनोमीटर का है है ना कुछ सोड़ा बह दाता है ना तो वह जूप एक त्रांजिस्टर उतने साइज में लगा होता हैPal бесп BurNet कि इतने छोटे में एक त्रांजिस्टर लग वीडर क्या है एक सर्ट्रॉनिक तो एक ट्रांजिस्टर उतने छोटे से स्पेस में लगता है और कई हजारों ट्रांजिस्टर मिलके तुम्हारा मुबाइल बने हुआ कई सारे समझ में आ रही है बात तो कितना छोटा साइज होगा तुम एज्यूम कर पा रहे हो इट्स जस्ट लाइक की जब शुरुवाती पैंड्राइब बनी थी ना तो उस पैंड्राइब का साइज इस कमरे के बराबर था इस हॉल के बराबर उसका साइज था लेकिन आज और उसका स रख सकते हो SSD आ गया SSD क्या है solid state drive मतलब वहां किसका यूज हो रहा है semiconductor जितना भी solid state है वह semiconductor है पहले क्या था पुराइजमन में HDD आता था है SSD में क्या होता है solid state transistor लगे होते हैं इन में storage capability बहुत fast होती है इसलिए जब laptop खरीटते हो तो SSD में storage रहता है तुम्हारा C drive का बाकी सब कहां रहता है HDD में रख लो क्या फरक पड़ता है ठीक तो अब बात करते हैं यह तो हो गई कहानी इससे अपने कुछ करना नहीं कहानी थी तो अब आगे बढ़ते हैं और classification की बात करते हैं तो सबसे पहले classify किया गया इसको बहुत ही basic तरीके से वह basic तरीका क्या था वह basic तरीका था classification में वह basic तरीका था अपना on the basis of electrical conductivity कि कि भाई कौन कितना conduct कर रहा है तो देखो एक होता है तुम्हारे पास conductor जानते हो तो यह conductor कैसा होता है इसका resistivity बहुत low होता है और conductivity बहुत high होता है ठीक है ना यह मालूम है तुम लोग को दूसरे तुम्हारे पास क्या होता है इंसुलेटर इंसुलेटर कैसा होता है एकदम उल्टा होता है इसका और क्या है तो रजिस्टिविटी हाई और conductivity लो ठीक है कि ने बटे कैसा हो सकता है जिसकी प्रोपर्टीस इन दोनों की इसके इंटर्मीडियेट में हो था ना तो पहले मैं तुम्हारे को दूसरे का जो रेंज क्या होता है मैं तो रजिस्टिविटी यह 10 की पावर माइनस 2 से 10 की पावर разные-ेट окormiuter के रेंज में होतीए अप्रॉक्सिमेटली और इसकी जो connect connected you to yeah iba ho जाएगी टेन की अपर टू से टन की पाउरेट सिमेन पर मीटर सिमेन पर मीटर थी कहा मालूम है ow का उल्टा सिमेन और मिटर का औल्टान मीटर इन्वर्स ठीक है यह रजिस्टीविटी रो एक्वल टूब बाइ सिग्मा याद होगा चैप्टर 3 से करेंट लक्सिटी से इंसुलेटर का होता है तो इंसुलेटर का जो रेंज होता है यह रजिस्टीविटी जो है वो टेन की पावर 8 8 ohm meter के रेंज में होती है approximately all the data तो तो चनक्टिविटी टेन की पाँर माइनस 8 ohm meter के समझ पार अब कंडुक्टिविटी ही नहीं तो क्या ही कंडुक्ट करेगा बेचारा समझ रहे हो ना अब क्या करते हैं अब ऐसा है कि अपने पास जो तीसरा और इंपोर्टेंट जो हम अभ दोनों और नहों के दोनों intermediate होती है तो रजिस्तिविटी जो है वह 10 की power 5 से 10 की power 0 Ohm meagri~~dap के रेंज में होती है और जो conductivity हौँ 10 की power minus 5 से 10 की power 0 cmen per metre के रेंज में होती है तो यह दोनों intermediate है चाई resistivity हो ऊई चाई conductivity हो यह दोनों इसके बीच में है सुखे सर बीच में कैसे काम करता तो कर दोनों करें मैं क Casey Cultural center का भी तो हां दोनों काम करता है कैसे इंज्द एचेंज आज बटने केल बात करते हैं तो kara तोorta कि यह करता है इसकी आपती लेकिन जैसे ऑफल बढ़ता है प्लिक्त हाज साजाते हैं एक होल होता है वो भी generate होता है पढ़ेंगे आगे होल्स क्या होते हैं उसके बारे में तो इसकी वज़ासे इसकी conductivity बढ़ने लगती है और यह जैसे temperature बढ़ता है इसकी conductivity बढ़ती है समझ रहो मतलब जितना ज्यादा temperature उत्ता ज्यादा conductivity उतना ज्यादा यह current conduct करेगा तो इस chapter में हम लोगों को main चीज़े क्या-क्या पढ़नी है भी तो हम लोगों को इसमें diode पढ़ने है डायोट के uses पढ़ने है basically तुम लोगों को सबसे पहले तो start classification ही कर वा रहे हैं ठीक है अब semiconductor की जो resistivity होती है वो metal से ज्यादा होती है ठीक है और इसका temperature coefficient याद है यह formula तुम लोगों को याद है chapter 3 में बढ़ने थे rho is equal to rho not one plus alpha delta T याद है अलबा क्या था temperature coefficient यहाँ पर resistivity हम लोग यूज़ कर रहे है ठीक है ना तो यह जो अपना semiconductor होता है इसका जो temperature coefficient of resistivity होता है ना वो negative भी होता है और high भी होता है इसका मतलब क्या है कि temperature बढ़ेगा तो resistivity बहुत तेजी से घटेगी क्योंकि alpha negative है इसका मतलब क्या है यह formula क्या बनेगा rho not one minus alpha delta T सोचो यह value जितनी बढ़ेगी यह negative item उतना बढ़ेगा और supply करोगे resistivity उतनी छोटी तो conductivity उतनी ज्यादा क्या यह बात समझ में आई कोई दिक्कार इसके अलावा इसमें metals के comparison में charge carriers कम होते हैं तो ऐसा मत सोच लेना कि metal से better conductor है समीकंडक्टर मेटल से better conductor compare अगर मेटल से करोगे तो लेकिन फाइदा इसमें होता है कि इसमें अपने पास special है वो यह है कि हम control हमारे पास ज्यादा है metals में वह control अवलेबल नहीं है लेकिन semiconductor में control बहुत ज्यादा है वलेबल है क्या तुम लोग हीट करके metal में current फ्लो करा सकते हो नहीं लेकिन semiconductor में यह चीज पॉसिबल है समझे हो तो यह छोटी चीज चीज है मतलब यही सब हैं जिसकी वज़ास से हमारा semiconductor important हो जाता है ठीक तो यह था है कि ऐसा हो सकता है कि जो जो semiconductor है वह कौन से material से बना हुआ हम लोग classification की बात करेंगे semiconductor के तो semiconductor जो है अलग-अलग material से बना हो सकता है और जब compound से बनेगा तो उसको क्या बलेगा Elemental Semiconductor और जब Compound से बनेगा तो उसको क्या बलेगा Compound Semiconductor ठीक है और हमारे जिंदगी में दोनों का use होता है हमारे जिंदगी में दोनों का use होता है तो इसमें पहला क्या रहेगा अपना Elemental तो ये कैसे होंगे भई ये Single Element होंगे For example, Silicon हो सकता है Germanium हो सकता है Basically ज़्यादा तो ये use होता है Elemental Semiconductor और दूसरा जो होगा और क्या होगा अपना Compound Semiconductor तो इसमें क्या बना रहेगा इसमें Compound use होता है जैसे CDS हो गया या Gallium Arcenite सबसे ज़्यादा use होता है या Indium Phosphite भी होता है तो इस सारे और भी होते है इसके अलावा पहले तो Organic Semiconductors का use नहीं होता था बट अब Technological Advancement हो चुका है इतना कि हम लोग Organic Polymers का use करके भी बना पार है Semiconductor ठीक है तो Organic Polymers में तुमारे Example है Polyaniline या Polypyrol या Polythiophene ये सारे Example है इसका अब इसको मैं लिखवाने वाला नहीं हूँ कोई कि पूस्ता तो है नहीं तो अभी हम लोग Elemental और Compound दोनों को यूज करते हैं बहुत ज्यादा लेकिन 1990 बात से अभी अभी ताजा ताजा मतलब एक तरीके से सुरू हो ये कहानी कि ये जो Polymers है अभी किया जा रहा है जिसको अपन Polymer Electronics बोल सकते हैं ठीक कोई दिक्कत इस बात में तो अब देखो ऐसा है कि ये जो ये तो रहा इसका क्लासिफिकेशन सेमिकंडक्टर का किसके बेसिस पर भाई है ये कि या बेसिस क्या था यहां पर यहां पर हम लोग क्या देख रहे थे कि वो किस चीज से बना हुआ है मतलब उसके बोला जाए चैमिकल कंपोजिशन पर ठीक है एक और बेसिस पर हमको इसको क्लासिफाइए कर सकते हैं और वो है कि भाई इसमें करेंट कॉर्ण फ्लो कर आ रहा है मतलब ऑन दे बेसिस अफ नेचर अन दे बेसिस अफ नेचर आफ चार्ज केरियर या फिर सोर्स भी बोल सकते सोर्स एंड नेचर और चार्ज केरियर तो देखो अभी यह वाली चीज इतना ज्यादा डीटेल में तुम्हों को समझ में नहीं आएगी अभी क्लासिफिकेशन है उसको लिख के समझ लो अभी ठीक है सबसे पहला इसमें जो होता है वो होता है इंट्रिंसिक इंट्रिंसिक सेमिकंडक्टर तो इंट्रिंसिक सेमिकंडक्टर को हम लोग प्योर सेमिकंडक्टर भी बलते हैं इसमें होता क्या है तो इसमें आपने कोई भी एलिमेंट यूज करते हैं कोई भी मटेरियल यूज हो सकता है बट वो ज्यादा कैसा होना चीए तो एकदम प्योर होना चीए प्योर मतलब ऐसा कि उसमें इंप्योरिटी अगर एक इंप्योरिटी है तो वो at least 10 to power 10 atoms में एक इंप्योरिटी हो, समझ रहे हैं मतलब almost pure, समझ मैं आई बात की नहीं, अब इसमें जो carriers होते हैं, वो electrons होते हैं और holes होते हैं, ठीक है, और अपन heat thermal excitation की वज़े से इसको generate कर पात होते हैं, और holes क्या होते हैं, तो holes होते हैं, वो actually electron जहां से गायब हो जाता है, वो जगह एक vacancy create हो जाती है, solid state में vacancy क्या होती है, समझते ही हो तुम लोग, तो वो जो vacancy है न, वो एक positive charge की तरह भी हो करती है, और वो conduction में पाट लेती है, कैसे पाट लेती है, क्या करती है, वो आगे हम लोग पढ़ेंगे इस chapter में, अभी बस ये basic समझ में आया क्या, और यहाँ पर ध्यान ये है, कि intrinsic semiconductor में कुछ भी मिला नहीं होता है, एकदम pure होता है, तो इसमें number of electron होता है, number of holes के, अभी ये भी नहीं समझ में आ रहा हो उतना अच्छे से, बढ़ आगे आएगा जैसे हम अभी ये जैसे, semiconductor को और detail में देखेंगे, इनका structure देखेंगे, crystal lattice देखेंगे, तो ये सारी चीज़े समझ में आएगी, दूसरा होता है, extrinsic semiconductor, extrinsic semiconductor, तो ये जो extrinsic semiconductor है न, ये pure नहीं होता, इसमें हम लोग जान बूच के, कुछ एक regulated amount में, कम amount में बोलो तो, हम लो impurity डालते हैं, और वो impurity नहीं है, उसका दोनों का nature अलग-अलग होता है, तो अलग-अलग nature का मिलाने से, अपने को अलग-अलग type का semiconductor मिलता है, ये अपन आगे देखने वाले हैं, अभी basic ये था, तो basic ये है कि extrinsic semiconductor कैसा है, तो ये impure semiconductor है, और इसमें हम लोग क्या करते हैं, हम लोग ये जो intrinsic semiconductor है ना, इसकी conductivity बढ़ाने के लिए doping करते हैं, ठीक है, जैसे sports में, जो player performance अपना enhance करते हैं, तो doping करते हैं, बाकी अलग बात है कि doping authority फिर उनको पकड़के बिठा जेती है, बट क्या चीज़ करते हैं, वो अपना performance enhance करने के लिए, अब intrinsic semiconductor था, उसकी conductivity ज् नहीं थी, तो उसका performance enhance करना था हमको, conductivity बढ़ाना था, क्या कि ये impurity मिला दिये, impurity मिला दिये, तो ये जो number of electrons है, number of holes है, वो बढ़ गया होगा, बढ़ गया, तो ज्यादा ही conductivity हो गई, simple सी बात तो यही है, डोपिंग क्यों करने हैं, तो ये बात समझ मैं ही क्या, मतलब जो mobile charge carriers है, जो charge carriers move करने वाले हैं, उनकी मात्रा हम लोग इसमें बढ़ा लिए, क्या ये बात समझ मैं ही, तो यहाँ पे, यहाँ पे जो current का conduction है, वो उसके अंदर जो atoms है, उन्हीं की वज़ासे होता है, mostly, इसकी वज़ासे होता है, जो intrinsically present होंगे, उसके पास होंगे, ठीक, ले semiconductor का basic तुम लोग को भी समझ मैं है, बहुत हलका सा, मतलब classification है, क्या-क्या, पहला classification क्या है, metal, non-metal और semiconductor क्या होता है, किसके basis पर कि ये, electrical properties के, उसके बाद हम लोग क्या देखें कि जो classification है, अगर हम, जो nature है material का, जिस material से उसको बनाया है, उसके ही साब से देखें, तो तीन प् compound और organic, अब अगर हम लोग बात करें कि कौन current conduct करवा रहा है, और current के लिए charge carriers आ कहां से रहे हैं, तो metals में कौन होता है, charge carrier, electrons, कौन से, जो outermost orbit में होता है, free electrons, जो loosely bound होता है, तो यहाँ semiconductor में एक दूसरा चीज भी आता है, जो कि होता है, hole, वो क्या होता है, आगे देखने व class में हम लोग valence bond model देखेंगे, या valence bond model में होता क्या है, तो हम लोग इसका latest structure समझेंगे कि कैसे bonding हो रही है, कैसे silicon का structure है, कैसे उसमें doping करने पर क्या हो रहा है, कैसे हमको electron मिल रहा है, कैसे हम लोगों को hole मिल रहा है, ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, enjoy करो